Hello everyone, I hope आप सभी अच्छे होंगे और आपको एक गुड न्यूज़ मिल गई होगी कि डीएसएसबी ने टीजीटी और पीआरटी वैकेंसीज़ के लिए आज नोटिफिकेशन रिलीज किया है। तो सबसे पहले आपका है ये टीजीटी नेचुरल साइंस के लिए आपको 45% मार्क्स के साथ जो है आपका बैचलर डिग्री आपके पास होनी चाहिए एटलीस्ट, ठीक है। और आपके पास एटलीस्ट ये आपके जो फोर सब्जेक्ट गिवन है इनमें से एक होना चाहिए। अब देखिए ये है तो नेचुरल साइंस का, लेकिन ये जो आपके जो सब्जेक्ट फोर गिवन है उसमें इंग्लिश भी है, मैथ्स भी है, नेचुरल साइंस भी है और सोशल साइंस भी है। एक्चुअल में ये है क्या, ये जो पूरी जो एलिजिबिलिटी है ये कॉमन एलिजिबिलिटी है। यही एलिजिबिलिटी सेम आपको मैथ्स वाले सेक्शन में भी देखने को मिलेगी, सेम यही एलिजिबिलिटी आपको सोशल साइंस वाले में भी मिलेगी, यही आपको इंग्लिश वाले में भी मिलेगी। इंग्लिश का तो अगर इसमें है ही नहीं वैकेंसी। तो उन्होंने एक्चुअल में किया क्या है, ये जो फोर सब्जेक्ट दे रखे हैं ये केवल नेचुरल साइंस के लिए नहीं है, ये एक उन्होंने जनरल क्वालिफिकेशन बता दी है जो इन चारों के लिए है, ठीक है। तो सेम आपको ये मैथ्स वाले में भी मिल जाएगी और एसएसटी वाले में भी मिल जाएगी, ठीक है। तो आपको इससे कंफ्यूज नहीं होना है। यहाँ पर हम बात कर रहे हैं नेचुरल साइंस की, तो आपको फोकस करना है बस नेचुरल साइंस पे कि आपके, आपके पास नेचुरल साइंस ग्रेजुएशन में होना चाहिए। जो लोग मैथ्स में जाएंगे, या अगर यहाँ पे हम अगर मैथ्स कर दें तो, तो उनके पास मैथ्स होना चाहिए। जो इंग्लिश के होंगे उनके लिए इंग्लिश, जो एसएसटी के हैं उनके लिए एसएसटी, ठीक है। तो एक तरीके से ये केवल नेचुरल साइंस का ना होकर इन्होंने चारों का इसी में कर दिया है। बाकी आप फुल नोटिफिकेशन में देखेंगे आपको ये चीज़ क्लियर हो जाएगी, ठीक है। अब यहाँ पे उन्होंने ये पूरा क्लियर किया हुआ है कि टीजीटी नेचुरल साइंस का क्या मतलब है। अब देखिए नेचुरल साइंस के लिए क्या आपके पास physics, chemistry, biology, botany and zoology, ये सब आपके क्या हैं, नेचुरल साइंस में आएंगे, फिजिकल साइंस में, ठीक है। तो अब आपको क्लियर हो गया होगा नेचुरल साइंस है, फिजिकल साइंस का मतलब कुछ अलग नहीं है, वही है physics, chemistry, zoology and botany. Social science में आपका क्या है, history, political science, economics, business study, sociology, geography and psychology, ये सब आपके क्या हैं, सोशल साइंस में आएंगे एसएसटी में। अब इन्होंने कुछ इसमें ऐसा तो कॉम्बिनेशन का कुछ नहीं है कि फिजिक्स केमिस्ट्री का कॉम्बिनेशन होना चाहिए या बायो बॉटनी का, सेम एसएसटी में क्या कॉम्बिनेशन होना चाहिए, इस, ऐसा कुछ मेंशन नहीं है और मुझे भी इस बारे में कोई जानकारी नहीं है। तो इसका एक बार आप कंफर्म कर लेना किसी जिसको भी इस बारे में जानकारी हो। अब आ जाइए एक नोटिस इसमें और है, the candidate should have studied the subject concern as mention in the R R at least two year during the graduation course. इसका मतलब क्या है कि बहुत से लोगों को ये कन्फ्यूजन रहती है कि फाइनल ईयर में अगर हमारे पास कोई भी सब्जेक्ट नहीं रहा है, फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर में है, तो क्या हम एलिजिबल है या नहीं। तो उन्होंने इसी बात को यहाँ पे क्लियर किया हुआ है कि अगर किसी ने कम से कम दो साल भी अगर पढ़ा हुआ है तो वो उस सब्जेक्ट के लिए एलिजिबल है, ठीक है। जैसे किसी ने फाइनल ईयर में मैथमेटिक्स छोड़ दिया, फर्स्ट ईयर और सेकंड में उसके पास था, तो वो मैथ्स के लिए एलिजिबल है।
आपके जो बीकॉम वाले हैं उनके पास भी I think economics और बिजनेस स्टडी जैसे सब्जेक्ट होते हैं, तो वो भी आपके जो हैं एसएसटी के लिए एलिजिबल हैं इस नोटिफिकेशन के अकॉर्डिंग। बाकी इसमें कुछ ऐसा क्लियर मेंशन है नहीं, तो मैं कुछ कंफर्म कह नहीं सकता।